Hey everyone guys, आज आप लोगों को वो चार Steps बताने वाला हूँ जिनको फॉलो करके मैं ढोलक सीखा। मैं नहीं, इवन हर एक रिदमिस्ट इन चार Steps फॉलो करके ही सीखता है। ये ऑब्जर्वेशन की बात है, मेरे पंद्रह सोलह साल के एक्सपीरियंस की बात है और इतने टाइम में मैंने जितना भी ऑब्जर्व किया है म्यूज़िक को, वो सब चीज़ें बताने वाला हूँ। आप सोच रहे होंगे इस वीडियो में कोई ताल नहीं बता रहा हूँ तो वीडियो काम की नहीं है। इस वीडियो में वो फॉर्मूला, वो एक राज बताने वाला हूँ जिससे एक पैटर्न, एक ताल नहीं, कोई भी चीज़ आप तैयार कर लेंगे बहुत कम टाइम में। एक पैटर्न के बोलों से लेकर, मतलब बोल पता है बजाने नहीं आते, बोलों से लेकर गाने में वो चीज़ प्ले करने तक की जर्नी किस तरीके से बहुत कम टाइम में आप कर लेंगे अचीव। बहुत काम की वीडियो है, प्लीज़ ध्यान से देखिएगा एंड पूरी वीडियो देखिएगा। स्टार्ट करते हैं। स्टेप नंबर वन, आपको बोल पता चले, मतलब कि मेरी वीडियो देखी या फिर किसी और की वीडियो देखी या आप किसी गुरु के पास सीखते हैं, कहीं से भी आपने आपको बोल पता चले या आपने खुद बनाए हैं, आपको बोल पता चले पैटर्न के, अब उसे तैयार कैसे करना है, गाने तक कैसे अचीव करना है। तो देखिए, सबसे पहली बात, पैटर्न कोई भी आप ले सकते हैं, हम सिंपल लेते हैं धिनता तिनता तिनता धिनता। सबसे पहली चीज़ बोल, बोल लिखे हैं आपको। अभी आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले बोल लिखना बहुत ज़रूरी है जी। विदाउट लिखे बहुत बार ऐसा हो जाता है कि हम याद कर लेते हैं या और बजाना स्टार्ट करते हैं, ये काम नहीं करना। सबसे पहले लिखना है उन्हें और अपने सामने रखना है बोलों को। इसलिए मैं बोलता हूँ पूरी वीडियो देखा करिए, वीडियो देखते हुए बल्कि बजाएं, वो चीज़ें समझ आती हैं। इसलिए बोल लिखकर सामने रखे, फिर बजाना स्टार्ट किया। जैसे कि धिनता, धिन बताया गया है कि नीचे से बजाना है, ता ऊपर से बजाना है, बेस साथ में धिन के बजाना है, तो कुछ ऐसे धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता। अभी देखिए मैंने कितना स्लो बजाया, बजता ये पैटर्न यहाँ पे धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता, पर मैंने बजाया धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता, क्योंकि ये स्टेप वन है और इसमें आपको उस नोटबुक को जहाँ पे आपने बोल लिखे हैं वो भी देखने पड़ रहे हैं। एट the same time आप यहाँ पे बजा रहे हैं, आपको इस स्टेप वन में सिर्फ दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। पहली चीज़ ये कि जो बोल हैं धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता, इनके बीच के गैप बराबर हो, ऐसा ना हो धिन ता तिन ता तिन ता तिन ता धिन ता, तो बीच में साथ में कर दिए थे मैंने, गैप बराबर होने चाहिए। दूसरी चीज़ धुन, टोन बिल्कुल वैसी ही होनी चाहिए जैसी हमें चाहिए। टोन का मतलब धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता, ये है इसकी एक्चुअल टोन। ऐसा भी हो सकता है धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता, बोल वही है, टोन बदल गई। तो टोन और गैप, ये दो चीज़ें आपने मेंटेन करके रखनी है और फिंगर्स वही यूज़ होनी चाहिए जो उस बोल के लिए होनी चाहिए। मतलब कि धिन अगर नीचे से बजना है तो नीचे से, तिन नीचे से बजना है नीचे से, ता बजना है ऊपर से तो ऊपर से।
ये पहले स्टेप की बात है। कॉपी को, नोटबुक को देखते हुए, ये चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, सिर्फ ये नहीं अभी देखना कि कहाँ स्लाइड देना है, कहाँ बोल सॉफ्ट चाहिए, कहाँ ना प्रॉपर आना चाहिए, ये सब चीज़ें अभी नहीं। अभी सिर्फ आपने बोल देखकर हाथ में बिठाने हैं। ऑब्जर्व कीजिए उसे, देख देख कर क्या होगा, और साथ में बोलना भी है। स्टेप नंबर वन है, ये बेस है, बोलनी भी है बोल। उससे क्या होगा, आप बिगिनर हो दो चार दिन लगेंगे, एडवांस स्टूडेंट है पाँच मिनट की बात है, बिगिनर हो बिल्कुल नए हो तो दो चार दिन लगेंगे आपको। दो चार दिन की प्रैक्टिस के बाद आपको वो नोटबुक को देखने की ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ आता है स्टेप टू। दूसरे स्टेप में क्या है कि आपको नोटबुक देखने की ज़रूरत नहीं होगी। अच्छा गाइस, एक रिक्वेस्ट प्लीज़, आप लोगों को जैसे पता है मैंने एक व्लॉग चैनल बनाया था बड़े टाइम पहले, और तब से मुझे बहुत सारे मैसेजेस मिलते थे, सर व्लॉग्स कब आएंगे कब आएंगे। तो गाइस व्लॉग्स आ रहे हैं फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को रात को आठ बजे मेरा पहला व्लॉग अपलोड होगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ Anuj lodhi व्लॉग्स का, प्लीज़ जाकर अभी सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। जो मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं वो तो प्लीज़ चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, आपने पहला व्लॉग तो ज़रूर देखना है। हाँ, और अगर आपको चैनल ना मिले, नॉर्मली Anuj lodhi व्लॉग भी सर्च कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में वैसे लिंक दे दूंगा मैं आप लोगों को। चलिए सेकंड स्टेप, जिसमें आपको बोल देखने नहीं पड़ रहे नोटबुक में। क्यों? क्योंकि दो तीन दिन बजा रहे हैं, आपको याद हो चुके हैं बोल बिल्कुल। अब क्या है, स्टार्ट स्टेप वन में ये हो रहा था कि पहले आंखों से बोल देखे जा रहे थे, फिर माइंड में आ रहे थे, माइंड से इंस्ट्रक्शन मिल रही थी हाथों को, फिर प्ले हो रहा था। सेकंड स्टेप में वो फर्स्ट पॉइंट कैंसिल हो गया है, निकल गया है जो आंखों से देखने वाला था, क्योंकि अब ऑलरेडी बोल माइंड में है। दो चार दिन आपने प्रैक्टिस करके माइंड में बिठा लिए हैं बोल। अब क्या है, अब आप छोटी छोटी चीज़ों की तरफ ध्यान दे सकते हैं, जैसे कि धन तिन, ये बिल्कुल सॉफ्ट चाहिए, ता लाउड चाहिए, यहाँ बेस में पहले दिन में ओपन आना चाहिए, आखिरी दिन में स्लाइड आना चाहिए। तो ये जो छोटी छोटी टेक्निक्स है जो एसेंशियल है पैटर्न में, उन चीज़ों की तरफ आप अब ध्यान देंगे। ऐसे नहीं कि शुरुआत में ही आप ये सब चीज़ें फॉलो करने की ट्राई करें, बिल्कुल ही भी नहीं होगा। बिगिनर्स की बात कर रहा हूँ, एडवांस्ड की बात नहीं कर रहा हूँ। ये छोटी छोटी चीज़ें जो भी बताई गई है आपको कि कहाँ स्लाइड देना है, कहाँ कैसे है, सेकेंड स्टेप में आप आपने इन सब चीज़ों को फॉलो करना है। तो देखिए दो Steps में आपकी क्या क्या चीज़ें तैयार हो गई, आपका ऑलमोस्ट पैटर्न बिल्कुल अच्छा बजने स्टार्ट हो गया है। शुरुआत में आप गए स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल स्लो बजाया, साथ में बोल बोल के बजाया, बेसिकली बोल याद हो गए आपको। सेकंड स्टेप में बोल याद हो गए थे, देखने की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी, डायरेक्ट बजा रहे थे, तब आपने छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान दिया, हाँ टेक्निक्स पे जो भी चीज़ें चाहिए हमें। स्टेप नंबर थ्री, अब ये बहुत ज़रूरी स्टेप है क्योंकि यहाँ पे आपको गाने स्टेप नंबर फोर में आप गाने के साथ बजाएंगे तो स्टेप थ्री उससे बिल्कुल पहले है। That means आपको गाने के साथ बजाने के लिए अपने आप को तैयार करना है। गाने के साथ बजाना और अकेले बजाना दिन रात का फ़र्क है। अकेले बजा लोगे, अपने हिसाब से टेम्पो सेट करना है, अपने हिसाब से आप पैटर्न बजाइए, हाँ जो भी करना है अपने हिसाब से कर सकते हैं। गलती की बहुत गुंजाइश है, गाने के साथ नहीं है। हुँ? तो स्टेप थ्री में क्या होगा, अब आपने अपने आप को तैयार करना है कि आप गाने के साथ बजाने लायक हैं अभी कि नहीं है। वो कैसे पता चलेगा? देखिए, ढोलक बजा रहे हैं, पैटर्न बजा रहे हैं, बट बजाते बजाते आप किसी से बात करें या आप खुद गाना गाएं, आपकी ये ढोलक डिस्टर्ब हो जाएगी, मतलब सही बज सही नहीं बजेगा, गलती हो जाएगी। तो थर्ड स्टेप पे आप बजाएंगे, प्रैक्टिस कर रहे हैं, सोच लीजिए आप दो हफ्ते से प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो थर्ड स्टेप में क्या होगा, पहले स्टेप में जैसे कि माइंड पहले देख रहे थे, माइंड में जा रहे थे, फिर हाथों को इंस्ट्रक्शन मिल रही थी, फिर हाथ फॉलो करके बोल बजा रहे थे। बट थर्ड स्टेप में क्या होगा, अब माइंड से भी सोचने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, अब डायरेक्ट यहाँ पे बजना चाहिए। आप चाहे किससे, जैसे मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ, देखिए अब इस पैटर्न को हम तेज़ बजाएं स्लो बजाएं मैटर नहीं करता, बट ये है कि मुझे सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मैं कौन से बोल बजा रहा हूँ कौन से नहीं बजा रहा हूँ, क्योंकि अभी मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ, मेरा माइंड उस बात पे है कि मैंने कौन से वर्ड्स आपके साथ बोलने हैं। बट ये देखिए पैटर्न चल रहा है और इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, एक अपने टेम्पो पे चल रहा है, वही सॉफ्टनेस वही हर एक चीज़ आ रही है। ये मेरा बताने का मकसद ये था कि जब आपको पैटर्न के बारे में सोचने की ज़रूरत ही ना पड़े, दिमाग में बोल नहीं सोचने की ज़रूरत है, जब इतना तैयार इतनी प्रैक्टिस कर चुके हैं कि अब सोच बोल सोचने की ज़रूरत नहीं, तब आप गाने के साथ बजाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। क्यों? क्योंकि स्टेप फोर पे आ गए हम। क्योंकि स्टेप फोर में क्या है, आपको अपनी रिदम के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है, आपको गाने के बारे में सोचना है। गाने में कहाँ से शुरुआत होगी, कहाँ पे पॉज आएगा, कहाँ पे फिलर आएगा, कहाँ से एक पैटर्न से दूसरे पैटर्न में चेंज होगा, कहाँ पे ट्रांजिशन लेनी है और कहाँ पे कोई एंडिंग करनी है। तो बहुत सारी चीज़ें, टेम्पो ध्यान में रखना है, हाँ, तो बहुत सारी चीज़ें हमने एक साथ मैनेज करनी है। बट अगर हम अपने ही बोल सोचते रहेंगे कि मैं धिनता तिनता तिनता बजा रहा हूँ, फिर फिलर कौन सा बजाऊँ, फिर फिलर के बोल क्या होंगे, अब गाना गाना अलग जाएगा, आपकी रिदम अलग जाएगी। इसलिए स्टेप नंबर फोर में जब आप ये टेस्ट कर लेंगे ना अपना, जैसे कोरोना टेस्ट हो रहा है वैसे ये भी एक टेस्ट है कि आप गाने के साथ बजाने के लिए तैयार है कि नहीं है। वही किसी से बात करते हुए ठेका लगाइए, बजाइए, ताल बजाइए, खुद गाना गाइए, फिर बजाइए। अगर बज गया किसी से बात करते हुए भी, अगर आपकी ढोलक पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, that means आप गाना के साथ बजाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं।
अब क्या करेंगे आप, वो जो पैटर्न था जैसे धिनता तिनता था, इस पे बेस्ड गाना उठाइए, गाना उठाइए और जब गाने के साथ आप बजाने की ट्राई करेंगे उससे पहले गाना सुनिए। आपने क्या चीज़ सुनी है गाने में, जो साइकिल चल रही है, मतलब कि धिनता तिनता तिनता धिनता, पहला धिन सम है तो उसका सम कहाँ है, क्या उसकी साइकिल चल रही है, क्या उसका टेम्पो है, ये ऑब्जर्व करिए, फिर बजाने की ट्राई कीजिए। क्योंकि आपने सम टू सम मैच करना है, मतलब कि स्टार्टिंग पॉइंट, गाने का स्टार्टिंग पॉइंट बिल्कुल मैच करना चाहिए। रिदम की बात कर रहा हूँ, गाने की रिदम, आपके रिदम का स्टार्टिंग पॉइंट सम बिल्कुल मैच करना चाहिए पूरे गाने तक। अगर आपने टेम्पो में कोई गड़बड़ नहीं की, कुछ नहीं की, तो पूरे गाने तक आप गाने के साथ साथ चलेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है नए चैनल का, अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए क्वेश्चन को रिक्वेस्ट के लिए, और वीडियो कैसी लगी ये भी बताइए। लाइक करके अटेंडेंस लगा दीजिए कि वीडियो देख रहे हैं, एंड कमेंट करके you know नए चैनल के बारे में और लोगों को भी बताइए कि प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.